Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर के बारे में। तो हमारा जो प्राइमरी Health Care System है वो क्या होता है, आज हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो देखिए, जो हमारा इंडिया के अंदर Health Care System है वो किस तरीके से काम करता है, कितने लेवल्स पे काम करता है, वो आज हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए, यहाँ पे आपको तीन लेवल देखने को मिलेंगे, प्राइमरी लेवल, सेकेंडरी लेवल और टर्शरी लेवल। ठीक है, हमारे इंडिया के अंदर हमें तीन लेवल्स देखने को मिलते हैं Health Care System के अंदर, प्राइमरी लेवल, सेकेंडरी लेवल और टर्शरी लेवल। तो प्राइमरी लेवल पे हमारे पास दो तरह के सेंटर्स पाए जाते हैं, एक तो आपके सब सेंटर्स और दूसरे आपके पी एच सीज़, जिनको हम बोलते हैं प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स। ठीक है, और सेकेंडरी लेवल पे हमारे पास जो चीज़ है वो है आपकी कम्युनिटी हेल्थ सेंटर, जो कि आपके ट्वेंटी फोर आवर ओपन रहते हैं, या फिर जिसको आप फर्स्ट रेफरल यूनिट्स बोलते हो, या फिर आप जिसको डिलीवरी हट बोलते हो, यहाँ पे डिलीवरीज करवाई जाती हैं। ओके, नेक्स्ट है हमारे टर्शरी लेवल के। टर्शरी लेवल के अंदर हमारे पास जो हॉस्पिटल्स आते हैं वो हैं आपके कौन से, सिविल हॉस्पिटल्स हो गए आपके, जो हर डिस्ट्रिक्ट में बने हुए होते हैं, और मेडिकल कॉलेजेस हो गए। ठीक है, तो हमारे इंडिया के अंदर इस तरीके से Health Care System चलता है तीन लेवल्स के अंदर, प्राइमरी लेवल, सेकेंडरी लेवल और टर्शरी लेवल। प्राइमरी लेवल के अंदर आपके पास दो चीज़ें होंगी, सब सेंटर और primary health centres. Secondary level पे आपके पास कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स होते हैं और टर्शरी लेवल पे हमारे पास हॉस्पिटल्स और मेडिकल कॉलेजेस होते हैं। हॉस्पिटल्स जैसे कि आपके सिविल हॉस्पिटल्स हो गए और मेडिकल कॉलेजेस जैसे आपके पास पी जी आईज़ हो गए। ठीक है, तो I hope ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहे। बाकी हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर नेक्स्ट टॉपिक के साथ। सो थैंक यू गाइस, तब तक के लिए।